ऐसे कई मौक्यों होते हैं जब आस्मान में कुछ खास होने वाला होता है तो वहीं इसका लोग भी खुब इंतिजार करते हैं पहले तो आपको बता दें कि क्या खास होने वाला है और लोगों पर इसका असर आखिर किस तरह पढ़ने वाला है आस्मान में आज बीवर मून देखने को मिलेगा जी हाँ, हर साल बीवर मून देखने को मिलता है बीवर एक अंग्रेजी शब्द है जिसका मतलब ओद बिलाव से होता है आज यानि सुमवार को ये दिखाई देगा आईए जानते हैं बीवर मून की खासियत और इसका किन लोगों पर या फिर कहें तो किन राशियों पर असर पढ़ने वाला है नवंबर का महिना आते ही खगोलिय घटनाओं के प्रेमी बीवर मून का इंतिजार कर रहे होते हैं 27 नवंबर 2000 पर इसयानी की आज ये दिखाई देने वाला है नवंबर महिने में होने वाली पूर्णी मा को बीवर मून के नाम से जाना जाता है सुमवार की रात को ये आकास में चमकता हुआ दिखाई देगा पहले आपको बता दें कि कार्तिक महिने का आखरे दिन कार्तिक पूर्णिमा के दिन होता है और इस दिन मालक्ष्मी और विश्णु भगवान की पूजा अर्चना की जाती है नॉम्बर के इस पूर्णिमा को बिवर मुन के नाम से भी जाना जाता है आपको बता दें कि चंदरमा हमारे मन और मस्तिष्क पर असर डालता है इसलिए इस पूर्णिमा का परभाव सीधा राशियों पर पड़ता है लेकिन कुछ राशियों के लिए ये लाबधायक होता है और कार्तिक पूर्णी मा के दिन चंदरमा की स्थाई से कई राशियों के लिए विभन बदलाव भी आते हैं अब कह लीजे कि कुछ राशियों के लिए आने वाला समय गुल्डन टाइम का होगा तो कुछ के लिए थोड़ा मुश्किल भी हो सकता है आए जानते हैं किन राशियों के लिए ये अच्छा साबित होने वाला है इस लिस्ट में सबसे पहला नमबर आता है कन्या राशि का बीवर मून का खास सैयों कन्या राशि के लिए बहत मंगलगारी बन रहा है दरसल इस दिन चंद्रमा की स्थिती में बदलाव भी भाग्यवर्दक साबित होने वाला है इसके साथ ही कार्थिक पूर्णी मा से जीवन में शुप्ता और सकरात्मक्ता पैदा होगी हाला कि इसके लिए कार्थिक पूर्णी मा पर चंद्रमा को अर्दे देना अच्छा रहेगा तो वहीं इसके बाद नमबर आता है तुला राशी का कार्थिक पूर्णी मा पर बीवर मून तुला राशी वालों के लिए शुप कह जाता है दरसल कार्तिक पूर्णी मापर चंदरमा की स्थिती में परिवर्तन होने से मानसिक विकार दूर होते हैं इसके साथ इतुला राशी वालों को इस दिन मालक्षमी की किरप्या वर्दान सवरू प्राप्त होगी नौकरी व्यपार में खूब तरक्की होगी और आखरी में यानि तीसरा नंबर आता है मिथुन राशी का आज बनने वाले बीवन मून का खास संयोग मिथुन राशी वाले लोगों के लिए अच्छा साबित होने वाला है दरसल कातिक पूर्णी मा पर चंदरमा के स्थिती में बदलाव मिथुन राशी के जातकों के लिए शुब साबित होगा एज देन मानसिक विकारों से मुक्ति मिलेगी आर्थिक स्थिती में शुब परिवर्तन देखने को मिलेगी और नौकरी में भी सफलता मिलेगी अभी के लिए फ्लाल इतना ही खबरों में बने रहने के लिए देखते रहिए वन इंडिया हिंदी